नमस्कार, सभी का अभिनंदन, स्वागत और मंगल कामनाएँ। आज हम एक बहुत ही चर्चित विषय पर चर्चा करेंगे, बातचीत करेंगे। हम लोग प्रायः सुनते आते हैं कि दर्शन और विज्ञान दोनों में अंतर क्या है, दोनों हैं क्या, दोनों में कोई संबंध है कि नहीं, हम लोगों को दोनों को पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए। ये बातें हमेशा मस्तिष्क में आती हैं और ऐसे प्रश्न भी कई जगह, कभी बड़े इंटरव्यू में या कभी किसी प्रतियोगी परीक्षा के प्रश्न के रूप में आ जाती है जब, तो थोड़ा सा हमें कठिनाई होने लगती है कि दर्शन तो फिलॉसफी है, कैसे विज्ञान के साथ इसकी तुलना होगी। विज्ञान तो प्रैक्टिकल नॉलेज पर चलता है, एक प्रायोगिक विषय है। तो आज हम लोग बहुत ही संक्षेप में इस विषय को जानेंगे। इस पर बड़े-बड़े विचारकों ने विचार भी किया है कि आखिर दर्शन क्या है और विज्ञान क्या है। तो आज हम लोग इसी पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले पहली बात है कि दर्शन है क्या, दर्शन शब्द कैसे बना। तो संस्कृत में एक धातु है दृश्य धातु। दृश्य का अर्थ होता है देखना। देखने का मतलब केवल देखना आंखों से नहीं होता, अपितु ज्ञान प्राप्त करना। जो जो भी दर्शनार्थक द, द, देखने के अर्थ में या गति के अर्थ में जो जो धातुएं होती हैं वो हमारे यहाँ ज्ञानार्थक भी हैं, उनका ज्ञान भी अर्थ हुआ करता है। तो दर्शन शब्द करणार्थक, करण का मतलब होता है साधन, साधन का मतलब होता है जिसका सहारा लेकर के हम कुछ करते हैं, इंस्ट्रूमेंटल कॉज जिसे आप अंग्रेजी में कहें। तो दृश्यते अनेन इति दर्शनम, दृश्यते ज्ञायते, तत्त्वा तत्व विवेक पुरस्सरम परिज्ञायते। अर्थात कोई चीज है, जैसे ये पृथ्वी है या ये यूनिवर्स है, ये ब्रह्मांड है, ये ब्रह्मांड को जब हम देखते हैं तो हमारे मन में ये बात उठती है कि आखिर इस ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई है, ये ब्रह्मांड किन चीज़ों से बना है, यह ब्रह्मांड कब बना है। ये सारी चीज़ें हमारे मन में आती हैं और जब ये मन में आती हैं तो इसका समाधान करने के लिए जो साधन हमारे पास उपलब्ध होता है उसे हम दर्शन कहते हैं। दृश्यते अनेन, जिससे हम देखते हैं। तो दर्शन जो है वो सृष्टि के तत्वों का विश्लेषण करते हुए, सृष्टि के उत्पत्ति का विश्लेषण करते हुए, और पुनः जो कुछ हमें दिख रहा है ये कार्य है। जैसे एक घड़ा है, घड़े को हम हम जानते हैं, घड़े को बनाने वाले को हम भले न देखे हों, लेकिन हम ये जानते हैं कि इसको किसी ने बनाया है। इस कपड़े को हमने बनाते हुए किसी को नहीं देखा, लेकिन हम जानते हैं कि इस कपड़े को बनाया किसी ने बनाया है और ये कुछ पदार्थों से मिल करके बना है। अब वो बनाने वाला कौन है, वो पदार्थ कौन है जिससे ये कपड़ा बना हुआ है, अथवा वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं, वो कौन-कौन से सहयोगी तत्व रहे हैं जिनसे घड़ा बना है, अथवा कोई पुस्तक बनी है, जो भी चीज़ें हैं। तो संसार की जितनी चीज़ें हैं उनको कोई बनाने वाला है, वो किसी किन्हीं कारणों से मिल करके बना है, तब उसे कार्य कहा गया है। तो इसी तरह से ये यूनिवर्स रूपी जो पूरा कार्य है, ये कार्य जो है वो कैसे बना, इसको बनाने वाला कौन है, इस पर विचार करता है दर्शन भी और विचार करता है विज्ञान भी। दर्शन तात्विक रूप से विचार करता है, विज्ञान प्रायोगिक रूप से विचार करता है। तात्विक रूप से कैसे विचार करता है दर्शन? आप ऋग्वेद में जाएं तो वहाँ एक नासदीय सूक्त मिलता है। नासदीय सूक्त में सबसे पहले उपलब्ध, मुझे तो आ, मतलब जो ऋग्वेद है वो विश्व साहित्य का सबसे पहला ग्रंथ है, तो उसमें जो हमारे ऋषियों और मुनियों के वैचारिक ग्रंथ आपको मिलेंगे, जो विचार मिलेंगे वो विश्व के सबसे पहले विचार हैं, ऐसा आपको मान। तो न सदासीत न असदासीत इत्यादि करके वहाँ पर विचार किया गया है कि जब जब ये ये संसार नहीं रहा होगा, कभी तो ये प्रकट हुआ होगा, कभी तो ये अस्तित्व में आया होगा, इसका एग्जिस्टेंस कभी तो आया होगा। तो जब ये नहीं रहा होगा तब क्या रहा होगा, यहाँ से विचार शुरू होता है। तो ये दर्शन की पहली पृष्ठभूमि है कि जब कुछ नहीं था तब क्या था। अगर कुछ नहीं था ना, माने सबका अभाव था, तो अगर सबका अभाव था तो मतलब कुछ नहीं था, तो कुछ नहीं होना भी एक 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 सत्ता है। कुछ ना कुछ तो कुछ ना होना, जैसे कि हमारे यहाँ घड़ा नहीं है, यहाँ पर अगर घड़ा नहीं रखा है इसका मतलब है घड़े का अभाव यहाँ है, तो घड़े का अभाव विद्यमान है। तो अगर हम ये कहें कि कुछ नहीं था तो कुछ नहीं था मतलब जो अभाव है उसकी सत्ता थी। और अगर हम कुछ कहें कि कुछ था तो कुछ था तो क्या था? अगर प्रकाश नहीं था तो क्या अंधकार था? अंधकार भी एक पदार्थ है, तो अंधकार भी अगर था तो कुछ तो था। तो इस तरह से जो वैदिक ऋषि है वो विचार करता है और विचार करता करते करते आते हैं। और आप उपनिषदों के युग में आए तो दर्शन की एक बहुत बड़ी परंपरा हमारे सामने मिलती है। भारतीय चिंतन का परंपरा अगर हमें देखना है तो हमें उपनिषदों में देखना है। इसके बाद प्रधान जो हमारे दर्शन हैं वो छह दर्शन हमारे बीच में आते हैं, जो कि जो वैशेषिक दर्शन, न्याय दर्शन, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, मीमांसा दर्शन और वेदांत दर्शन, ये छह मुख्य हैं। वैसे तो बारह द्वादश दर्शनी भी हैं हमारे यहाँ, बौद्ध दर्शन, जैन दर्शन भी हैं, उनको नास्तिक दर्शन के रूप में माना जाता है। तो खैर, तो दर्शन क्या करता है? दर्शन पूरे यूनिवर्स का वैचारिक वैचारिक विश्लेषण करता हुआ, और अंत में मानव को मोक्ष तक पहुंचाना उसका लक्ष्य है। ये नहीं है कि आपको मोक्ष का मतलब है मुक्ति, जन्म मरण से आ, मुक्ति दिला देना, क्योंकि मनुष्य के जीवन के दो ही लक्ष्य होते हैं। पहला लक्ष्य है दुखाति दुख का विनाश, उसे दुख ना हो, कोई भी व्यक्ति दुख नहीं चाहता संसार में। और दूसरा क्या है? सुख की प्राप्ति। तो अब जो इसे हम सुख कहते हैं, जैसे कि हम, मैं अभी यहाँ खड़ा आपको लेक्चर दे रहा हूँ, इससे मैं सुख पा रहा हूँ, तो ये सुख नहीं है, वास्तव में सुख नहीं। सुख हम उसे कहेंगे जिस सुख का कभी भी नाश ना हो। तो संसार में हम अगर रसगुल्ला खाएं और उससे सुख का अनुभव करें, तो अगर दस खा लेंगे, पंद्रह खा लेंगे तो आप बीमार हो जाएंगे, इसका मतलब है कि वो सुख नहीं है। इसी तरह से पुत्रस्ते जाता, अगर कोई कह दिया कि हमारे पुत्र उत्पन्न हुआ है, पुत्र के जन्म को सुन करके हमें आनंद की प्राप्ति हुई, तो जैसे ही पुत्र कुछ हमारे साथ अन्याय करेगा या उस किसी रोग से ग्रस्त होगा तो हम दुखी हो जाएंगे। इसका मतलब पुत्र की प्राप्ति भी कोई नित्य सुख नहीं है। इसी तरह से धनम, धन की प्राप्ति को अगर आप कहें कि सुख है, तो अगर उस वो धन भी जिस दिन नष्ट हो जाएगा या कोई चोर चुरा ले जाएगा या खर्च हो जाएगा या हम हमसे उसका नुकसान हो जाएगा, तो उससे भी दुख उत्पन्न होने लगेगा हमारे मन में। तो दो धन की प्राप्ति भी जो है वो नित्य हमेशा रहने वाला सुख नहीं है, क्षणिक सुख है। तो जो हमेशा रहने वाला जो सुख है, दुखातिशय का नाश हो जाना, हम माने कभी भी हमें दुख की प्राप्ति ना हो, सुख ही सुख में हम रहने लग जाएं, वो जो चीज़ है, अलग अलग दर्शन मोक्ष की अपनी परिभाषा देते हैं। तो मोक्ष तक धर्म, अर्थ और काम और मोक्ष, तो मोक्ष जो अंतिम है माने जन्म मरण के चक्र से मुक्त हो जाना ही मोक्ष कहलाता है। उसी को जन्म और मरण का जो चक्र है, नाना योनियों में भटकना जो हमारे जीवन में है, तो तो उसी को हम लोग नाना योनियों में भटकने से मुक्ति मिल जाना ही जो है वो मोक्ष कहलाता है। बहुत ही सामान्य परिभाषा मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि प्रत्येक जो दर्शन है वो प्रत्येक दर्शन अपने अपने दृष्टि से आ, मोक्ष की आ, बात करता है कि मोक्ष इसे कहते हैं। तो दुखातिशय का विनाश ही वास्तव में मोटी तौर पर मोक्ष है। तो दर्शन क्या करता है इस संसार की, जैसे आप कणाद को लें तो सृष्टि की प्र, सृष्टि प्रक्रिया को अगर आप देखेंगे तो परमाणुओं से सृष्टि की बात, सृष्टि उत्पत्ति की बात करते हैं कि पहले पहले भी ये जो संसार है आज जिसको हम देख रहे हैं, जिसमें हम रह रहे हैं, इस संसार के होने से पहले जब इसका नाश हो गया था, महाप्रलय आया, प्रलय हो गया, तो प्रलय होने के बाद जो परमाणु के रूप में जो पंच पांच तत्व हैं वो बचते हैं और उनके द्वारा पुनः जब वो एको हम बहुश्याम, वो जो एक कोई आदि शक्ति है या परम जो जो सुप्रीम रियलिटी जिसे आप कह लें या ब्रह्म कह लें, जो भी आपको कहना है, एक कोई शक्ति है जो जिसकी इच्छा होती है एको हम बहुत श्याम, मैं एक हूँ अब मैं बहुत होऊंगा, तो उसकी इच्छा से, उसके इच्छा मात्र से उन परमाणुओं में गति उत्पन्न होती है। इसके बाद द्वैणुक त्रेणुक और क्रम से जो है पूरी ये सृष्टि बनती चली जाती है। तो इस सृष्टि के निर्माण की बात करता हुआ फिर मुक्ति की बात करता है, दर्शन करता है, उसे दर्शन कहते हैं। बहुत संक्षेप में इस बात को हम कहेंगे। और विज्ञान भी क्या करता है, तो ये वैचारिक पृष्ठभूमि पर सारा कुछ होता है दर्शन में। और विज्ञान क्या करता है, विज्ञान का भी लक्ष्य वही है। देखें, दर्शन और विज्ञान दोनों के लक्ष्य एक हैं, लेकिन दोनों के चलने के मार्ग अलग अलग हैं। एक वैचारिक पृष्ठभूमि को लेकर के चलता है और दूसरा यांत्रिक पृष्ठभूमि को लेकर के चलता है। विज्ञान क्या करता है, विज्ञान परीक्षण करता हुआ चलता है, विज्ञान देखता हुआ चलता है, सब कुछ करता है। तो जो विचार का, का विचार का जो आलोक है, विचार का जो विचार की जो पृष्ठभूमि है, विचार का जो संसार है, वो दर्शन है। और जो प्रायोगिक पक्ष है उसका, उसको लेकर के आप जब चलते हैं तो वो विज्ञान का पक्ष हो जाता है। अभी अभी भी यूनिवर्स के लिए आप देखें उनकी ये कब हुआ, इसकी उम्र कितनी है, यह सब जानने के लिए विज्ञान प्रयास करता रहता है। तो ये है। और फ्रिट्ज फ्रिट्ज कापरा जैसे लोग जो हैं उनको आप देखें, ताओ ऑफ फिजिक्स वगैरह को उनको देखें तो वो लोग ये सब बा, बातें करते हैं कि जो भारतीय उपनिषदों में या भारतीय दर्शनों में जो चिंतन हुआ है वो चिंतन उस कोटि तक अभी विज्ञान नहीं गया है, क्योंकि चिंतन से हम जहाँ तक पहुँच सकते हैं समाधिस्थ होकर के, वहाँ मशीनी दुनिया से पहुँचने में थोड़ा टाइम लगता है। तो जो यांत्रिक दुनिया है, जो आ, आ, किस कहीं ना कहीं प्रायोगिक पक्ष को लेकर के आगे बढ़ता है, उसे हम विज्ञान कहते हैं। और जो वैचारिक पक्ष को लेकर के, प्रमाणों को लेकर के आगे बढ़ता है, उसे हम दर्शन कहते हैं। ये बहुत ही संक्षिप्त जो परिभाषा है वो दर्शन और विज्ञान की मैंने आपको बताई है। इस पर एक एक पक्ष में कई कई चर्चाएं, कई कई तरह की चर्चाएं हो सकती हैं। प्रत्येक दर्शन की अपनी सृष्टि प्रक्रिया है, प्रत्येक दर्शन के अपने अपने प्रमाण हैं, प्रत्येक दर्शन में आ, आ, की उप के पक्ष अलग अलग हैं। उन सबको लेकर के हम अगर चलते हैं तो दर्शन एक बहुत बड़ा विषय बन जाता है। इसी तरह से विज्ञान भी इतना छोटा नहीं है। तो दोनों का लक्ष्य एक है, लेकिन मार्ग दोनों के अलग अलग हैं। यही एक लेना है। यूनिवर्स का परिज्ञान करना दोनों का कर्तव्य है, इस सृष्टि को जानने का लक्ष्य दोनों का है, लेकिन दोनों के मार्ग अलग अलग हैं। यही इन दोनों में भेद है। इतना ही कह करके और मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। कभी अवसर मिलने पर हम लोग कणाद के परमाणु कणाद का जो परमाणु सिद्धांत है उस पर चर्चा करेंगे, और गौतम मुनि का जो न्याय दर्शन है, वो न्याय दर्शन में किस किस तरह से सृष्टि प्रक्रिया और मोक्ष किस तरह से है वो निरूपित है, किस तरह से सृष्टि प्रक्रिया हुई है, सृष्टि का निर्माण हुआ है, और किस तरह से फिर इसका ध्वंस होगा आगे चल करके, कब होगा वो डेट नहीं बताते, लेकिन वे बताते हैं कि जब ध्वंस होगा तो इस तरह से होगा। जैसे परमाणुओं के संयोग से जिस तरह से सृष्टि बनी है, उसी तरह परमाणुओं का जब योग होने लगेगा, एक दूसरे से परमाणु अलग होने लग जाएंगे, तो अलग हो करके वो जैसे हमारा घड़ा फूट जाता है, उसी तरह से पूरी सृष्टि जो है वो फूट जाएगी। पर वो परमाणु नित्य रहेंगे, अगर वो परमाणु नहीं रहेंगे तो सृष्टि नहीं हो सकती। और शांकर शंकर, शंकर इत्यादि जो हैं वो मायावाद को लेकर के अपनी सृष्टि प्रक्रिया की बात करते हैं। तो अगर कभी मौका मिला तो हम लोग इस पर चर्चा अवश्य करेंगे। धन्यवाद। और आप लोगों ने जो सुना इसको कभी चिंतन करें और इसे भी आप लिख सकते हैं, अभिव्यक्ति दे सकते हैं। धन्यवाद।